आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। The Hindu का ये आर्टिकल है दोस्तों, और बड़े बुरे हालात हैं, भारत के शमशान घाटों में जगह कम पड़ रही है। बात करेंगे दोस्तों इसकी। चैनल को सब्सक्राइब करिए आप और फॉलो करिए, प्लस इंस्टा पे मुझे फॉलो करिए, टेलीग्राम खबरी ऐप पे मैं आ गया और वेबसाइट पे जरूर विजिट करिए, चालू हो गई है वो। तो देखो, अ, अभी ऑक्सीजन मांगी जा रही थी, ऑक्सीजन सिलेंडर्स, बेड्स, मैंने भी अपील की थी। अब क्रेमेशन स्पेसेस मांगे जा रहे हैं, शमशान घाट के लिए जगह दे दो। आप समझिए कि अब जगह कम पड़ रही है, रिसोर्सेस कम है, covid 19 डेथ्स बढ़ती जा रही है। और आपने ये देखा ही ना, अभी नदियों में लाशें बह बह के आ रही हैं। ये पिछले सौ, सौ साल पहले देखा था, कल मैंने इस पर लेक्चर भी लिया है, और अब ऐसा हो रहा है। यहां पे बहुत सारे राज्य बोल रहे हैं कि हमारे पास जलाने के लिए जगह कम है, एम्बुलेंस में एक से ज्यादा विक्टिम्स को जा-, डाला जा रहा है, एम्बुलेंस की भी शॉर्टेज है, और एक तरफ कहीं पे एम्बुलेंस मिली पड़ती है। अब समझ रहे हैं ना मैं किसकी बात कर रहा हूं, बीजेपी की बात कर रहा हूं यार। वहां पे एम्बुलेंस, पप्पू यादव ने इसका राज खोला, पप्पू यादव को गिरफ्तार कर लिया, कमाल। तो covid 19 विक्टिम्स लंबी लाइनों में खड़े हुए हैं आउटसाइड द क्रेमेशन ग्राउंड, ताकि वो अंतिम संस्कार कर सके। नदियों में तो देख के दोस्तों रूह कांप गई। आज बलिया में दोस्तों नदियों में, अ, मतलब वहां पे जो नदी है गंगा नदी में लाश मिली, लाशें बह के आ रही हैं। गोमती नदी में दोस्तों लखनऊ में लाशें बह के आ रही हैं। अभी परसों नरसों तेरह एक वीडियो आया था, उसमें तेरह शायद कितनी लाशें थी, ठीक है, कुछ लाशें थी जो यहाँ पे नदी में बह के आई। फिर उसके बाद हमने चौसा में देखा, वहां पे लाशें सौ से ज्यादा लाशें। हमीरपुर में देखा, वहां पे लाशें बह के आ रही हैं। तीस से चालीस हजार जो गरीब लोग हैं, तीस से चालीस हजार क्रेमेशन के अंतिम संस्कार के लग, लग, लग रहे हैं। इतने पैसे नहीं हैं। covid 19 बॉडीज हैं, वो रैप्ड हैं पूरी की पूरी पन्नियों में, बहा दे रहे नदी में। चील कौवे गिद्ध कुत्ते सब नोच रहे हैं। ऐसी भयावह तस्वीर दोस्तों नहीं देखी होगी कभी। एक फैमिली मेंबर किसी की जान गई है, बॉडी मिली, उसके बावजूद उसको इतना वेट करना पड़ रहा है। सामने उसके परिजन की बॉडी पड़ी हुई है। कैसा नजारा होगा ये। हर चीज यहां पे ट्राई कर रहे हैं कि कहीं पे स्लॉट मिल जाए, कब स्लॉट मिले कि हम लाशें जला सकें, हम अपने परिजनों का अंतिम संस्कार कर सकें। कुछ जगह तो ठीक है, कुछ जगह काम सही है, लेकिन कुछ जगह बिल्कुल बर्बाद। तो क्रेमेटोरियम्स जो हैं, जो हमारे शमशान घाट हैं, they are running out of space.
जगह खत्म होती जा रही है क्योंकि नॉन स्टॉप ऑपरेट कर रहे हैं और जो लोग काम कर रहे हैं, हार्ट्स ऑफ टू देम, वो भी नॉन स्टॉप काम कर रहे हैं। हाँ, ये जरूर है कुछ जगह पे बहुत ज्यादा पैसे लिए जा रहे हैं, प्रशासन को ये देखना चाहिए। वैसे ही एक किसी परिवार ने एक इंसान को खो दिया है। मेरे परिवार में भी दोस्तों जिनके हम बहुत ज्यादा क्लोज थे, उनकी मृत्यु हुई। और आप समझ रहे हैं कि जब कोई बहुत अजीज जाता है तो हिल जाता है पूरा का पूरा परिवार। हिमाचल प्रदेश में, क्योंकि एंबुलेंस का मैं सोलन डिस्ट्रिक्ट में, सोलन डिस्ट्रिक्ट में जो कूड़े वाली गाड़ी आती है ना, उस पे बॉडीज लाद के शमशान घाट ले जाई जा रही है। दिल्ली में जो फ्यूनरल वेन्यू है फॉर पेट एनिमल्स, जहां पे पेट्स को जलाया जाता है, उसको cremation ground as a cremation ground use किया जा रहा है कि कोविड 19 पेशेंट्स को यहां पे जलाया जाएगा, अंतिम संस्कार यहां किए जाएंगे। पार्क जो है दिल्ली में, साउथ ईस्ट दिल्ली में, उसको as a cremation ground convert कर दिया गया है। जितनी भी चीजें हम कर सकते हैं convert, we are doing it. Lockdown लगा हुआ है, केसेस कम आ रहे हैं क्योंकि टेस्टिंग भी थोड़ी कम हो रही है। जून तक सिचुएशन कंट्रोल में आनी चाहिए, अगस्त तक चीजें बिल्कुल कंट्रोल हो जानी चाहिए, ऐसा अनुमान है। दिल्ली में बहुत सारे पार्किंग लॉट को crematorium में कन्वर्ट कर दिया है कोविड 19 पेशेंट्स के लिए। हैदराबाद में ओपन ग्राउंड्स पे फ्यूनरल लास्ट राइट जो है वो परफॉर्म किए जा रहे हैं। कर्नाटका, कर्नाटका में जो इलेक्ट्रिक क्रेमेटोरिया है, लगातार वहां पे डेड बॉडीज आ रही है विदाउट एनी ब्रेक। आप ये सोचिए कि शुरुआत में तो अभी जब बहुत ज्यादा केसेस आ रहे थे तो जो लोहा होता है ना वो पिघलने लगा था, इतनी ज्यादा बॉडी जलाई जा रही थी। और यहां पे जो वर्कर्स है वो नॉन स्टॉप काम कर रहे हैं विदाउट एनी ब्रेक, और उनको ज्यादा पैसा भी नहीं मिल रहा है। हालात बहुत बुरे हैं। मुंबई में आप देख सकते हैं 22 कोविड 19 विक्टिम्स की जो बॉडीज थी एक ही एंबुलेंस में डाल दी। बीड ले जा रहे थे, बीड crematorium में, वहां पे crematorium है, शमशान घाट है, वहां पे जलाने ले जा रहे थे। 22 कोविड 19 विक्टिम्स की बॉडी एक ही एंबुलेंस में डाल दी। कुछ जगह पे चीजों को कंट्रोल में लाया जा रहा है, जितना स्पेसेस है यूटिलाइज करो ताकि कोविड 19 विक्टिम्स को जलाया जा सके। अब देखिए इसमें सबको साथ आना पड़ेगा, केसेस को कंट्रोल करना पड़ेगा। हमने लॉकडाउन लगाया, अच्छी बात है, केसेस कम हो रहे हैं, लेकिन अब ये हिसाब किताब है, ये तस्वीर है इस समय भारत की। That's not good. खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.